हरियाणा सरकार ने चौकीदारों को एक बहुत बड़ा तोहफा दिया है। ऐसा तोहफा दिया है जिससे चौकीदारों का भविष्य सुनिश्चित हो जाएगा। आइए जानते हैं क्या तोहफा दिया है। हरियाणा सरकार ने राज्य में ग्रामीण चौकीदारों को कर्मचारी भविष्य निधि का लाभ देने का निर्णय लिया है ताकि उनकी सामाजिक सुरक्षा सुनिश्चित हो सके। चौकीदारों को 12 परसेंट की दर से EPF का लाभ दिया जाएगा। उन्होंने बताया कि इस निर्णय से राज्य के 7017 ग्रामीण चौकीदार लाभान्वित होंगे। अब मैं आपको आसान भाषा में EPF बता देता हूं कि क्या होता है। EPF की फुल फॉर्म होती है Employees Provident Fund. इसमें सरकार चौकीदार की basic wages plus dearness allowance का 12 परसेंट भुगतान करेगी और इतना ही भुगतान चौकीदार को खुद की सैलरी में से भी देना होगा। फिर दोनों को मिलाकर ब्याज सहित रिटायरमेंट पर चौकीदार को दे दिया जाएगा। इससे चौकीदार की सामाजिक सुरक्षा सुनिश्चित हो सकेगी और रिटायरमेंट पर होने वाले खर्चों को पूरा किया जा सकेगा। तो मैं मानता हूं कि EPF हर एक एम्प्लॉय का हक है, चाहे वो किसी भी स्तर का एम्प्लॉय हो, ताकि उस एम्प्लॉय को रिटायरमेंट की चिंता ना रहे। अगर आप भी इसी तरह की लेटेस्ट न्यूज़ हमारे चैनल पर पाना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।